स्टोरी अगले सीन से कंटिन्यू होती है। रूटिगर उस डेड बॉम्ब के सामने खड़ा हुआ था। वो कहता है कि शिट, और वो जल्दी से घोड़े को भगाते हुए वहाँ से निकलने की कोशिश करता है, पर डेड बॉम्ब उसके ऊपर अटैक करती है और ज़मीन में गड्ढा करते हुए वहाँ से गायब हो जाती है। रूटिगर के साथ ही उसे पूछते हैं, क्या वो ठीक है? तो वो कहता है कि तुम लोगों को जरा सा भी गार्ड डाउन नहीं करना चाहिए। वो कोई ऐसी डेड बॉम्ब नहीं है जो कि यहाँ से इतनी आसानी से भाग जाएगी। और दूसरी तरफ़ हमें दिखाते हैं कि ब्लेड का सिस्टम उससे कहता है कि ये चीज़ धीरे धीरे कर कर काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती जा रही है। ये चीज़ से जरा सा ही फ़र्क नहीं पड़ता कि वो काफ़ी ज़्यादा एक्सीलेंट फाइटर ही क्यों ना हो, पर वो उस ओपोनेंट का कुछ भी नहीं कर सकता जो कि ज़मीन से उसके ऊपर हमला करेगा। और रूटिगर अपने नाइट से कहता है कि जल्दी से उसे ढूंढो, वो यहीं कहीं आसपास होगी। पर तभी उसका नाइट रूटिगर से कहता है कि जरा उस तरफ़ देखिए, वो डेड बॉम्ब पिलग्रिम की तरफ़ ही बढ़ रहा है। रूटिगर परेशान होते हुए कहता है कि जल्दी से डेड बॉम्ब का पीछा करना चालू करो। वो सभी डेड बॉम्ब का पीछा कर रहे थे और दूसरी तरफ़ ब्लेड डोरोथी से कहता है कि मुझे लगता है कि हम लोगों को जल्दी करने की ज़रूरत है। पर तभी वो देखता है कि डोरोथी अपनी पूंछ है कुछ सिंबल बना रही थी। ये देखकर वो भी थोड़ी सी हैरान हो जाती है। पर ब्लेड उससे कहता है कि ये जरा सा भी नहीं है तुम्हारे इस तरीके की गेम खेलने का। तो डोरोथी उसे चिल्लाते हुए कहती कि अगर तुम यहाँ भी किस तरीके की बातें कर रहे हो, मैं कोई भी खेल नहीं खेल रही। ये बीस्ट मैन का एक काफ़ी ज़्यादा यूनिक मेथड है। अगर तुम मुझसे कुछ भी नहीं बोलते, उसके बाद ही मैं इसे पूरा करने ही वाली थी। जिसके बाद डोरोथी पोट्री से कहती है कि जल्दी से इसे रूटिगर के पास लेकर जाओ और इसे इस्तेमाल करने के लिए इस पेपर को रब करना या फिर इसे बीच में से काट देना। पर वो कंफ्यूज होते हुए कहता है कि तुम्हारा मतलब मुझसे है। तो वो काफ़ी ज़्यादा चिल्लाते हुए उससे कहती है, इस तरीके के स्पेल को बनाना काफ़ी ज़्यादा थका देने वाला होता है, जिसकी वजह से मैं चाहूँ भी तो इतने तेज भाग कर उनके पास नहीं जा सकती। और ये ब्लेड यहाँ पर घोड़े की सवारी तक नहीं कर सकता तो आखिर तुम्हारे अलावा यहाँ पर कौन है? सिस्टम उससे कहता है कि अगर तुम भी यहाँ पर राइड कर पाते, तब भी तुम यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लेट हो जाते, क्योंकि वो डेड बॉम्ब अंडरग्राउंड काफ़ी ज़्यादा तेज होती है ज़मीन पर रहने के बजाय। रूटिगर के नाइट चाहकर भी उसके कभी भी करीब नहीं जा पाएँगे जितने ज़्यादा वो तेज चल रहा है। ये जानकर ब्लेड उस पेपर को लेते हुए कहता है, इसका मतलब तुम्हें सारी चीज़ें मुझ पर छोड़नी होंगी। ये देखकर डोरोथी काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाती है और ब्लेड घाटी की तरफ़ बढ़ते हुए कहता है कि यही अब हमारे लास्ट रिसोर्ट बचा हुआ है। रूटिगर हैरान होते हुए उससे कहती कि अगर तुम यहाँ पे क्या करने की कोशिश कर रहे हो, क्या तुम पूरे से पागल हो गए हो? और हमें दिखाते हैं कि ब्लेड वहीं से कूद जाता है। वो बिल्कुल किसी हीरो की तरह घाटी से सरकते हुए नीचे की तरफ़ बढ़ रहा था। साथ ही वो सोचता है, रूटिगर हमेशा ही काफ़ी ज़्यादा ऑड होता है क्योंकि वो जोसेफ से और उसके पास, और उसके पास जो नाइट है वो वाइजेट फैमिली के एलिट्स है। इसलिए ऐसा नहीं है कि मेरे जैसे किसी वेसल को यहाँ पर एक्शन लेने की ज़रूरत है, पर डैम एनिमल्स की वजह से मुझे सच में काफ़ी ज़्यादा बुरा लगेगा और वो चीज़ अभी तक मुझे अपने बोन तक याद है। ये फीलिंग जब कोई आकर तुम्हारे घर को पूरी तरह तबाह कर देता है, जो कि तुमसे काफ़ी ज़्यादा बड़ी दुनिया का है और तुम इसके लिए उसका कुछ भी नहीं कर सकते। सिस्टम उससे कहता है कि ध्यान दो, तुम्हारे पैरों पर ध्यान दो, और तभी गलती से उसका पैर एक पत्थर से टकरा जाता है, जिसकी वजह से वो यहाँ पर फोकस खो चुका था और वो तेज़ी से नीचे की तरफ़ लुढ़कना चालू कर देता है। ये देखना काफ़ी ज़्यादा फनी भी है, क्योंकि वो अब घाटी से सीधे नीचे की तरफ़ गिरता जा रहा था और वो पत्थरों पर टकराता है, जिसकी वजह से उसकी शक्ल काफी ज्यादा फनी होती है। पर सिस्टम उससे कहता है कि अपनी बॉडी को गोल गोल घुमाओ और जैसे ही ब्लेड ऐसा करता है तो वो फिर से अपने पोस्चर को कंप्लीट कर लेता है और तभी वो आकर जमीन पर धड़ाम से गिरता है। थोड़ी देर तक तो उसको देख कर ऐसा लगा था कि जैसे उसका राम राम सत्य हो गया हो, पर जैसे ही वो उठने लग जाता है तो पोट्री ये देख कर रोते हुए कहता है कि वो हिल रहा है। तो डोरोथी ये देख कर पसीना पसीना होते हुए कहती है, पर आखिर वो इतनी ऊपर से गिरने के बाद भी पूरी तरह से ठीक कैसे हो सकता है। ब्लेड भी सोचता है कि मुझे ऐसा लगा नहीं था कि मुझे इतना ज्यादा अच्छा महसूस होगा, मुझे तो ऐसा लगा था कि मेरी एक या दो हड्डी तो टूटी जाएंगी। पर तभी वो अपने अंदर से एक शाइन को महसूस करता है और दूर खड़ा हुआ काला घोड़ा उसको देख रहा था और उसे ब्लेड के अंदर से काफी ज्यादा तेज रोशनी चमकती हुई दिख रही थी। वो उसे गहराई से देख रहा था और सिस्टम उसे बताता है कि ये तुम्हारी ब्लेसिंग है, बिना उस सांप की ब्लेसिंग के तुम तो सच में यहाँ पर मर चुके होते। ब्लेड ये देखकर कहता है कि सच में ये काफी ज्यादा औसम है। सिस्टम कहता है कि हाँ हाँ ठीक है, उसका शुक्रिया करने के लिए हम लोग फिर से बाद में वहाँ पर चलेंगे। तो ब्लेड आगे की तरफ बढ़ते हुए कहता है कि मैं पूरी तरह से श्योर हूँ कि हमें जरूर। तो ब्लेड तेजी से आगे की तरफ भागते हुए कहता है कि जरूर हमें दूसरा मौका जरूर मिलेगा। और वही वो पिलग्रिम के ग्रुप को भी देखता है जहाँ पर वो ये देखकर और भी ज्यादा सरप्राइज हो जाता है क्योंकि वहाँ पर प्रीस्ट एंडरसन भी थे। ये देखते ही ब्लेड काफी ज्यादा कंफ्यूज होते हुए वहीं पर खड़ा हो जाता है और उसे प्रीस्ट एंडरसन याद आते हैं, जिनको देखकर वो बहुत ज्यादा हैरान होते हुए कहता है कि ये तो प्रीस्ट एंडरसन है, तो क्या इसका मतलब वो पिलग्रिम को यहाँ पर लीड कर रहे हैं। इसलिए वो और हैरान होते हुए सोचता है कि आखिर रूटिगर अभी कहाँ पर है और वो देखता है कि अभी वो लोग सच में काफी ज्यादा पीछे हैं। अगर ऐसा ही रहा तो डेथ वॉर्म उन लोगों से पहले यहाँ पर पहुंच जाएगी और यहाँ पर प्रीस्ट काफी ज्यादा बड़े खतरे में आ जाएंगे। अब यहाँ पर ब्लेड एक काफी ज्यादा बड़ी दुविधा में फंस गया था। सिस्टम उससे कहता है कि कंसिडर करो कि ये चीज तुम्हारे फेस से आई है, इसलिए फोकस करो और अपनी चॉइस लो। और डेड वॉर्म को इस तरीके से बढ़ता हुआ देखकर वो काफी ज्यादा परेशान था, जिसके बाद वो कहता है कि यहाँ पर मेरे पास जरा सा भी समय नहीं है कि मैं यहाँ पर जरा सा भी हेजिटेट कर सकूं। और वो कागज को हवा में फेंक कर कहता है कि ये समय है कि मुझे एक्शन लेना होगा और जल्दी से तलवार निकाल कर उसे बीच में से काटते हुए कहता है, और अगर मैं कोई एक्शन लेना चाहता हूँ तो यहाँ पर कोई भी सवाल पैदा नहीं होता कि मैं हेजिटेट कर सकूं। उस कागज को काटते ही स्पेल उसकी तलवार के ऊपर इंचेंट हो जाता है और उसकी तलवार यहाँ पर चमकना चालू कर देती है। और ब्लेड काफी ज्यादा गुस्से में उस डेड वॉर्म को गाली देते हुए कहता है कि कमीने मैं यहाँ पर हूँ, और वो अपनी कपकपाती हुई तलवार को लेकर जमीन में गाड़ देता है और इस तलवार से निकलने वाली कंपन काफी ज्यादा होती है, जिसकी वजह से वो पूरे पूरे एरिया में फैलने लगती है। पर सिस्टम उससे कहता है कि ये काफी नहीं है, इन वाइब्रेशंस को इतना ज्यादा एम्पलीफाई करो, इतना ज्यादा कि वो तुम्हारे वर्ल्ड को यहाँ पर समन कर सके। ब्लेड फोकस करना चालू करता है और वो अपने वर्ल्ड के ऊपर इतना ज्यादा फोकस करता है कि कुछ ही समय में वो अपने वर्ल्ड को वापस समन कर लेता है। और वो काफी ज्यादा गुस्से के साथ अपनी एनर्जी को रिलीज करते हुए कहता है कि जरा मेरी तरफ देखो फॉलन ड्रैगन, और उसके अंदर से निकलने वाली वाइब्रेशन जमीन के अंदर से फॉलन ड्रैगन तक पहुंच जाती है। ब्लेड अभी भी काफी ज्यादा फोकस करने में लगा हुआ था, जिसकी वजह से वो फॉलन ड्रैगन सीधे उसके सामने आ जाता है। रूटिगर भी ये देखकर काफी हैरान था और उन दोनों के भी मुंह खुले के खुले रह जाते हैं। और ब्लेड काफी ज्यादा गुस्से में था क्योंकि वो डेड वॉर्म सीधे उसके सामने आकर खड़ी हो गई थी। वो कहता है कि मैं यहाँ पर हूँ और ब्लेड बिल्कुल किसी नाइट की तरह उसका सामना करने के लिए उसके सामने खड़ा हुआ था। ये सीन सच में काफी ज्यादा एपिक है। डेड वॉर्म ब्लेड के ऊपर अटैक करती है पर वो उसके अटैक को डिफ्लेक्ट करने के लिए पीछे की तरफ जंप करता है और सरकते हुए चला जाता है। सिस्टम कहता है कि पीछे रहो और जरा सा भी इससे सामने से आकर लड़ने के बारे में मत सोचना।
अभी तुम्हारा वर्ल्ड इतना ज़्यादा गहरा नहीं है कि वो इस मॉन्स्टर को रेजिस्ट कर सके। तुम अगर इसे यहाँ पर रोक कर रख सकते हो, यही काफ़ी है। ब्लेड कहता है कि मैं इस चीज़ से काफ़ी अच्छे तरीके से अवेयर हूँ, पर मैं इसको यहाँ पर खड़ा कर नहीं रख सकता। और तभी वो फिर से डेड वॉर्म उसके ऊपर अटैक कर देती है तो ब्लेड अचानक से उसको देखकर काफ़ी हैरान हो जाता है और उसके अटैक को इस बार वो सही से डिफ्लेक्ट नहीं कर पाता और वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बड़ा धमाका होता है। ब्लेड एक काफ़ी ज़्यादा ज़ोर की टक्कर खाकर नीचे गिर जाता है और वो सरकते हुए काफ़ी ज़्यादा दूर तक चला जाता है। पर वो ये देखकर और भी ज़्यादा परेशान था कि वो फिर से अंडरग्राउंड जा चुका है। इसलिए वो डेड वॉर्म के बारे में सोच रहा था कि आखिर वो कहाँ हो सकता है। क्या वो उसके राइट में है या फिर लेफ़्ट में? मुझसे ये मत कहना कि वो फिर से पिलग्रिम की तरफ़ बढ़ने लगी है। पर तभी उसे अंदाज़ा होता है क्योंकि ज़मीन फिर से बहुत ज़ोर ज़ोर से हिलने लगी थी और पता चलता है कि वो डेड वॉर्म उसके नीचे से आकर उसके ऊपर अटैक करने वाली है। ये देख सिस्टम उससे कहता है कि जल्दी से इसे डॉज करने की कोशिश करो, पर तभी वो डेड वॉर्म अपना बड़ा सा मुँह खोलकर ब्लेड को अपने मुँह में भर लेता है। ये देखकर ब्लेड कहता है कि अब इस चीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा देर हो चुकी है। रूटिगर भी ये देखकर बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है और वो कहता है कि नहीं, डेड वॉर्म वहीं पर सीधी की सीधी खड़ी हो गई थी और तभी जैसे ही वहाँ पर धुआँ छटता है तो उसके अंदर से वो काला वाला घोड़ा ब्लेड को वहाँ से बचा कर ले आया था। ये देखकर रूटिगर की आँखें खुली की खुली रह जाती है और ब्लेड भी ये देखकर काफ़ी हैरान था कि वो यहाँ पर सच में घोड़े की सवारी कर रहा है। पर सिस्टम उसे नोटिस कर लेता है और कहता है कि अपने वर्ल्ड के ज़रिए इसके सिर के ऊपर देखो। ब्लेड अपने वर्ल्ड को ओपन करता है तो उसे देखता है कि उसके माथे के ऊपर एक अजीब तरीके की स्प्रिट घूम रही थी। ये देखकर सिस्टम उससे कहता है कि हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा कि ये एक स्प्रिट है। इसके शरीर के अंदर यूनिकॉर्न का ब्लड मिक्स है। ब्लेड का घोड़ा काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से दौड़ रहा था और ब्लेड इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करते हुए वो घोड़ा काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से दौड़ रहा था और ब्लेड इस चीज़ को एंजॉय करने लग जाता है और वो सच में काफ़ी ज़्यादा खुश था। वो इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रहा था तो वो कहता है कि अच्छा अच्छा तो एक घोड़े के ऊपर से इस तरीके की दुनिया दिखती है और ये भी उसके लिए सच में पहली बार था जो कि काफ़ी ज़्यादा प्यारा था। वो कहता है कि सच में ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। तभी रूटिगर पीछे से ब्लेड को आवाज़ देता है और उसके पास आकर उससे पूछता है, क्या तुम पूरी तरह से ठीक हो? वो कहता है कि हाँ मैं पूरी तरह से ठीक हूँ। रूटिगर सोचता है तो इसने अपनी तलवार के ऊपर स्पेल को कास्ट कर लिया था। मुझे तो इस चीज़ के ऊपर जरा सा भी यकीन नहीं हो रहा कि इसने अपने आप को उस काफ़ी ज़्यादा खतरनाक मॉन्स्टर के सामने बिना हेजिटेशन के फेंक दिया। यानी ये सच में इस चीज़ के लायक है कि ये दूसरों के लिए अपने आप को सेक्रीफाइस कर सके। ये छोटा सा वेसल बिल्कुल किसी सोर्स मास्टर कोड की तरह पूरे समय ही एक्ट करता है। रूटिगर ब्लेड से कहता है कि ये सच में काफ़ी ज़्यादा रिमार्केबल और ब्रेव डिसीज़न था। तुमने यहाँ पर अपनी ड्यूटी, यहाँ पर जितने भी नाइट्स उन सबसे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से करी है। ब्लेड ये सुनकर थोड़ा सा नर्वस होते हुए उसका शुक्रिया करता है, जिसके बाद रूटिगर उससे पूछता है तो आखिर तुम्हारा क्या ख्याल है? क्या तुम इसे अपने हिसाब से इसे दौड़ा सकते हो? पर ब्लेड थोड़ा सा कंफ्यूज था तो रूटिगर उसे बताता है कि हमें उस डेड वॉर्म को मारना होगा जिससे पिलग्रिम की यहाँ पर सेफ्टी की जा सके, इसलिए हमें इस फाइट को यहीं पर खत्म करना होगा। पर ब्लेड परेशान होते हुए उससे पूछता है, पर क्या डेड वॉर्म किसी फॉलन ड्रैगन का पार्ट नहीं है? तो वो उससे कहता है कि तुम ऐसा कर सकते हो। और रूटिगर की आँखों में ब्लेड के लिए जो भरोसा था वो ये देखकर उसे कहता है कि तुम्हारे पास डोरेथी का वो मार्क है और तुम यहाँ पर एक काफ़ी ज्यादा कमाल के घोड़े की सवारी कर रहे हो। तो तुम ये अकेले हो जो कि इस वॉर्म को अपनी तरफ खींचने के केपेबल हो। ब्लेड घोड़े को देखते हुए कहता है कि मैं सच में इस घोड़े को जैसा मैं चाहूँ वैसा राइड कर सकता हूँ, पर तभी उसके उस घोड़े से आग टकराती है। ये देखकर वो कहता है कि मैं इस चीज को देख सकता हूँ, तो तुम यहाँ पर अपने हायर्स को बचाने के लिए आए हो, तुम बिल्कुल मेरी तरह हो, तो ये काफी ज्यादा अच्छा है, तो चलो ये करते हैं। ब्लेड रूटिगर से कहता है कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ। रूटिगर ये सुनकर कहता है कि ये काफी अच्छा है, तो तुम्हें उस हिल की तरफ से घूमकर आना होगा, दूसरी तरफ मैं इसके लिए तैयार रहूंगा। ये सुनते ही ब्लेड उस हिल की तरफ बढ़ जाता है और वो डेड वॉर्म रूटिगर को छोड़कर ब्लेड का ही पीछा कर रहा था। ये देखकर ब्लेड खुश होते हुए कहता है कि ये काफी ज्यादा अच्छा है कि वो मेरे ही पीछे है, इसलिए वो घोड़े से कहता है कि हमें ये करना ही होगा। और दूसरी तरफ रूटिगर के नाइट ये देखकर हैरान होते हुए कहते हैं कि आखिर इसकी स्पीड में ये बूस्ट किस तरीके का है। रूटिगर भी ये देखकर काफी ज्यादा हैरान था, पर वो ये देखकर काफी ज्यादा इम्प्रेस भी था और वो कहता है कि ये कोई आम इंसान नहीं है। और दूसरी तरफ ब्लेड काफी ज्यादा तेजी से भागता जा रहा था, तो सिस्टम उससे कहता है कि अपनी तलवार को नीचे की तरफ करो, जिसे तुम इस मार्क की वाइब्रेशंस की वजह से उसे समझा सको कि आखिर तुम्हारी प्रेजेंस कहाँ पर है। ब्लेड ऐसा ही करता है और अपनी तलवार को जमीन पर घिसटाना चालू कर देता है, पर उसे इस चीज में काफी ज्यादा दिक्कत आ रही थी और वो चिल्लाते हुए वाइब्रेशन को काफी ज्यादा बढ़ा देता है और यहाँ पर काफी ज्यादा धुआं धुआं उठ चुका था। बच्चे जरा ये देखो, वो अंधेरे का ड्रैगन तुम्हारे पीछे तुम्हारी रोशनी का पीछा करते हुए आ रहा है। दूसरी तरफ रूटिगर अपनी पोजीशन पर पहुंच गया था और वो अपने नाइट से कहता है कि जल्दी से पिलग्रिम को ऐसी जगह ले जाओ जो कि काफी ज्यादा सेफ हो और तुम सभी पॉसिबल इमरजेंसी के लिए पूरी तरह तैयार रहना। उसे अपने सामने ब्लेड दिख रहा था और तभी उसके पीछे वो फॉलन ड्रैगन आ जाता है। देखकर रूटिगर कहता है कि वो यहाँ पर आ रहा है, इसलिए वो अपने वर्ल्ड को एक्सपेंड करना चालू करता है और हमें दिखाते हैं कि उसके पैरों के नीचे की जमीन धीरे धीरे करके पिघलना चालू हो जाती है और उसके अंदर से लावा फूटना चालू हो जाता है। ब्लेड दूर से ये सब देख रहा था, वो ये देखकर बहुत ज्यादा हैरान होता है। तो सिस्टम उसे बताता है कि वो केवल कुछ समय के लिए अपने वर्ल्ड को यहाँ पर एक्सपेंड कर रहा है। केवल कुछ ही नाइट ऐसे होते हैं जो कि अपने अंदर की गहराई को काफी अच्छी तरीके से जानते हैं, वो ही केवल ऐसा कर सकते हैं। और रूटिगर हमारी सोच से भी काफी ज्यादा पावरफुल नाइट है। पर ब्लेड ये देखकर बहुत ज्यादा हैरान होते हुए कहता है कि ये तो सच में काफी ज्यादा कमाल का है, इतना ज्यादा कमाल का कि ये चाहे तो मेरी दुनिया को काफी ज्यादा आसानी से राख में बदल दे। पर अभी भी वो डेड वॉर्म काफी ज्यादा तेजी से उसका पीछा करने में लगी हुई थी, पर तभी उसे रूटिगर की एनर्जी सेंस हो जाती है, जिसकी वजह से वो एक ही जगह पर रुक जाती है। ये देखकर ब्लेड थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है, पर डेड वॉर्म साफ साफ रूटिगर की पावर को यहाँ पर सेंस कर पा रही थी और सिस्टम ब्लेड से कहता है कि उस फॉलन ड्रैगन को रूटिगर के वर्ल्ड से जो खतरा है उसे डिटेक्ट हो गया है। ब्लेड परेशान होते हुए कहता है कि मैं इसे यहाँ से आगे लेकर नहीं जा सकता, मेरा वर्ल्ड काफी ज्यादा कमजोर है कि मैं इसके अटेंशन को फिर से गेन कर पाऊँ। पर तभी वो घोड़ा डेड वॉर्म की तरफ बढ़ने लग जाता है। ये देखकर ब्लेड थोड़ा सा हैरान होते हुए कहता है कि आखिर ये क्या हो रहा है, तुम कमीने कहीं के आकर तुम कहाँ जा रहे हो। पर वो घोड़ा डेड वॉर्म के पास आकर वहाँ पर गोल गोल घूमना चालू कर देता है। तो ये देखकर ब्लेड डरते हुए कहता है कि हम लोग सच में उसके काफी ज्यादा करीब हैं। पर वो घोड़ा वहाँ पर दहाड़ लगाता है। तो ब्लेड ये देखकर हैरान हो जाता है और सिस्टम उसे कहता है कि रुको, और तभी उस घोड़े के अंदर से एक सींग बाहर निकल कर आ जाता है। सिस्टम उससे कहता है कि तुम्हारी दुनिया और व्हाइट स्नेक की ब्लेसिंग्स वो सभी इसके साथ काफी ज्यादा फैल रही हैं। एक काफी लंबे समय भुलाया गया डिवाइन सीक्रेट इस दुनिया की मेमोरीज के साथ फिर से आगे बढ़ रहा है। अब इस सब की वजह से डेड वॉर्म का टेंशन फिर से उनके ऊपर आने लग जाता है, क्योंकि उनके अंदर से निकलने वाला ऑरा फिर से काफी ज्यादा मैग्निफिसेंट हो गया था।
और उसको सेंस करते ही वो फिर से उनके ऊपर रोर कर कर उनका पीछा करने लग जाता है और ब्लेड उससे कहता है तो चलो हम लोग यहाँ से चलते हैं। और आगे कहा जाता है कि यूनिकॉर्न वो भी अपने बिना सींग के और इस तरीके के होराइजन में तुम्हारा मुझसे मिलना, हम दोनों एक हो गए। इसलिए काफी ज्यादा काली अंधेरी रात में एक सफेद तारे का चमकना काफी ज्यादा जरूरी है। ब्लेड फिर से उसको काफी ज्यादा तेजी से रूटिगर की तरफ लेकर जा रहा था और रूटिगर अपने वर्ल्ड को एक्सपेंड करने में लगा हुआ था। सिस्टम कहता है कि ये काफी नहीं है, रूटिगर का वर्ल्ड धीरे धीरे करके स्ट्रॉन्गर बनता जा रहा है। ये केवल कुछ ही समय की बात है, थोड़ी देर में हम लोग फिर से उसके अटेंशन को खो देंगे। ब्लेड कहता है कि मैं अपनी लिमिट तक पहुंच चुका हूँ, मैं अपने अंदर से और ऑरा को बाहर नहीं निकाल सकता। पर तभी हमें दिखाते हैं कि जहाँ पर ब्लेड अकेला दौड़ रहा था वहाँ पर और भी कई सारे नाइट्स आ जाते हैं और वो उससे कहते हैं कि जरा से भी अपनी हार मत मानना। वो भी ये देखकर थोड़ा सा सरप्राइज था और सभी नाइट्स वो अपने वर्ल्ड को एक्सपेंड करना चालू कर देते हैं। सभी नाइट्स ने अपने वर्ल्ड को एक्सपेंड कर दिया था, जिसकी वजह से डेड वॉर्म की अटेंशन उनके ऊपर और भी ज्यादा हो जाती है और वो इसलिए और भी ज्यादा गुस्से के साथ उनके ऊपर दहाड़ने लगती है। और सिस्टम उससे कहता है कि ये अच्छा है, ये काफी है। नाइट्स कहते हैं कि बच्चे इसी तरीके से आगे बढ़ो और रूटिगर के साइड में से निकल जाना। ब्लेड अपने सामने रूटिगर को देखता है और धीरे धीरे करके वो उसी की तरफ बढ़ता जा रहा था। वो रूटिगर से कहता है कि मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। जैसे रूटिगर अपनी आंखें खोलता है, सभी नाइट्स एक एक करके उसे क्रॉस करने लग जाते हैं। रूटिगर उनसे कहता है कि तुम लोगों ने काफी अच्छा काम किया, अब यहाँ पर मेरा समय है कि मुझे यहाँ पर मेरा काम करना है। और उसके सामने वही डेड वॉर्म थी। रूटिगर कहता है कि ये बाइजेट फैमिली की टेरिटोरी है और इस जमीन पर किसी भी तरीके का क्योस तुम्हारे जैसे किसी के साथ यहाँ पर नहीं लाया जा सकता। वो काफी ज्यादा गुस्से के साथ और अपने फ्लेम टोर्नेडो को क्रिएट करता है और एक काफी ज्यादा पावरफुल स्ट्राइक लगाते हुए कहता है कि बी गॉन। ये स्ट्राइक अब सच में काफी ज्यादा पावरफुल थी, जिसकी वजह से डेड वॉर्म को यहाँ पर काफी ज्यादा बड़ा डैमेज पड़ता है और वो जलकर यहाँ पर राख हो जाती है। इसके अलावा इन फ्लेम्स की पावर इतनी ज्यादा पावरफुल होती है कि कई सारे माइल्स तक जमीन को जलाते हुए निकल जाती है। सभी लोग ये देखकर काफी हैरान थे, उन लोगों के मुंह खुले के खुले रह जाते हैं और ब्लेड भी ये देखकर हैरान होते हुए कहता है अच्छा तो ये नाइट के वर्ल्ड की पावर होती है और अपने अंदर के समझने की शक्ति, एक सच्ची दुनिया। और ब्लेड आगे कहता है कि ये तो कॉमन सेंस है कि ये चीज काफी ज्यादा दूर तक दिखने वाली है और नाइट के वर्ल्ड को देखना बिल्कुल ऐसा महसूस होता है कि जैसे कि ये काफी ज्यादा बड़ा पहाड़ है जो कि अनंत तक जाता है। क्या गॉर्डन भी बिल्कुल ऐसा कुछ कर सकता है, या सर जिगर, या फिर सर पावलो, और क्या मैं भी ऐसा कुछ कर सकता हूँ? सिस्टम उससे कहता है कि बिल्कुल, अगर तुम्हारी दुनिया इस दुनिया में कुछ भी हो उसकी वजह से जरा सी भी नहीं कपकपाती तो हाँ तुम भी बिल्कुल इसी तरह बन सकते हो। रूटे का एक काफी ज्यादा बड़ी तबाही मचाने के बाद वहीं पर बैठ गया था। ब्लेड उसके पास आकर उससे कहता है क्या पूछते थे ठीक है, तो वो उससे कहता है कि तुम वापस आ गए, तुमने भी सच में यहाँ पे काफी ज्यादा अच्छा काम किया है। ब्लेड उससे कहता है अगर इसी तरीके से चलता रहा तो वो सारी की सारी जमीन को जला देगा। वो कहता है कि घास काफी ज्यादा नम है तो इस चीज में कोई भी दिक्कत नहीं है, वो काफी लंबे समय से जल चुका है, इसकी वजह से वो नीचे जाकर मारा ही जाएगा। पर रूटिगर उठते हुए उससे कहता है कि सबसे जरूरी तो ये है कि मुझे यहाँ पर एक फ्रेश बियर का ग्लास चाहिए। पर वो फिर से यहाँ पर गिर जाता है क्योंकि उसके अंदर ज्यादा एनर्जी नहीं बची थी। ये देख सिस्टम उससे कहता है कि जैसा तुम ये देख सकते हो कि इसने अपने वर्ल्ड को कुछ समय के लिए एक्सपेंड किया था, जिसकी वजह से इसे यहाँ पे काफी ज्यादा भारी कीमत चुकानी पड़ी है। कुछ समय लगेगा पर ये कुछ समय के बाद ठीक हो जाएगा।
रूटिगर ब्लेड से कहता है कि तुम यहाँ पर मेरी मदद करने के लिए अपना हाथ नहीं दोगे। पर ब्लेड वहाँ पर उससे कहता है, अगर ऐसा है तो मैं भी यहाँ पर गिरना पसंद करूँगा। ये देखना रूटिगर को फिर से काफ़ी ज़्यादा गुस्सा दिला देता है, क्योंकि फिर से यहाँ पर उसने रूटिगर को मना कर दिया था। पर रूटिगर इसको साइड में जाने देता है, जिसके बाद वो उससे कहता है कि तुम देखने में सच में काफ़ी ज़्यादा अच्छी घोड़े की सवारी कर लेते हो, बिल्कुल उल्टा जैसा कि रूमर्स में तुम्हारे बारे में कहा जाता था। तो वो कहता है कि जैसा तुम देख ही सकते हो कि मेरे अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। रूटिगर उस घोड़े को देखते हुए कहता है कि वो सच में काफ़ी ज़्यादा कमाल का घोड़ा है। ब्लेड भी कहता है कि हाँ मैं ये जानता हूँ, पर वो अपनी बात पूरी कर पाता उससे पहले अगर कोई उसकी टपली बजा देता है और पीछे से नाइट उससे कहते हैं, उसके लिए तो काफ़ी ज़्यादा कमाल का था जिसने हमारे सभी की वेसल्स को बहुत बुरी तरीके से पीटा था। साथ ही वो ब्लेड को गाली देते हुए कहते हैं कि कमीने, तुमने सच में काफ़ी अच्छा काम करा, हम लोग फिर से एक दूसरे से ज़रूर मिलेंगे। ब्लेड यहाँ पर उसका शुक्रिया करता है, पर साथ ही वो थोड़ा सा डरा हुआ था। पर तभी वहाँ पर प्रीस्ट एंडरसन आ जाते हैं, जो कि वहाँ पर ब्लेड को आवाज़ देते हैं। ब्लेड भी उसको देखकर जल्दी से उसके पास आ जाता है और उससे कहता है कि मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ कि आप यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सेफ़ हैं। एंडरसन उसको देखकर कहता है कि मैं समझ गया, यानी वो तुम ही थे। मुझे लगा ही था कि वो लाइट मैंने पहले भी कभी देखी है। ये बिल्कुल वैसे ही लाइट थी, ये बिल्कुल वैसे ही लाइट थी जैसे कि ब्लैक डार्कनेस को हराते हुए तुम्हारे अंदर से निकल रही थी। और वो ब्लेड का हाथ पकड़ते हुए उसके सामने झुककर कहते हैं कि तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। ब्लेड ये देखकर हैरान होते हुए उससे कहता है कि प्रीस्ट, आखिर आप ये क्या कर रहे हैं? पर एंडरसन कहता है कि मेरे भगवान, इस लड़के की रक्षा करना जिसने तुम्हारी विल को एक्सेप्ट किया है, जो कि इसकी अकेले की इच्छा है, इसलिए इस बच्चे को कंफर्ट करना जो कि इस दुनिया की रक्षा कर रहा है। और साथ ही और भी कई सारी लाइन्स है, पर वो काफ़ी लंबी है। पर हाँ, देखने वाली चीज़ ये है कि जितने भी प्रीस्ट यहाँ पर थे वो सभी यहाँ पर आकर ब्लेड के सामने झुक जाते हैं और कहा जाता है कि इस लड़के की दुनिया सच में एक्सपेंड हो चुकी है। जिसके बाद सीन शिफ्ट होकर हमें बाइजेट फैमिली के काउंट का सीन दिखाते हैं, जो कि रिपोर्ट को पढ़ने के बाद कहता है, क्या तुम इस चीज़ के लिए हंड्रेड परसेंट श्योर हो? रंगमूस उससे कहता है कि हाँ, मैं पूरी तरह से श्योर हूँ, क्योंकि डोरोथी ने इस मैसेज को क्रिस्टल बॉल के ज़रिए यहाँ पर भेजा है। काउंट काफ़ी ज़्यादा गुस्से में कहता है कि मैंने उन लोगों को केवल वहाँ पर जस्ट इन केस भेजा था, सच में वो डेम डार्क मैजेस उन लोगों ने फिर से हरकत करी है। रंगमूस कहता है, देखकर ऐसा लगता है कि वो लोग नॉर्थ में कहीं पर छुपे हुए हैं। एम्पायर इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा लैक्स है, जिसकी वजह से वो पुराना कर्ज धीरे धीरे कर कर अपने हाथ वहाँ पर जमाने की कोशिश कर रहा है। पर रंगमूस आगे कहता है, इस सब के अलावा हमारे पास एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी न्यूज़ भी है, क्यों मैंने सही कहा? काउंट कहता है कि हाँ, तुमने सही कहा, आजकल कुछ दिनों से ये नाम कुछ जरा से ज़्यादा ही आगे बढ़ रहा है और हैनिल डुअल के ऑनर के लिए। और अब यहाँ पर वो पिलग्रिम के इस मैटर के अंदर भी इन्वॉल्व था। अगर वो यहाँ पर नहीं होता तो शायद बाइजेट फैमिली को यहाँ पर अभी डिसग्रेस का सामना करना पड़ रहा होता। काउंट वहाँ पर जोसेफ को बुलाने का कहते हैं तो रंगमूस उससे कहता है, क्या आप उसे वहाँ पर परमिशन देने के बारे में सोच रहे हैं? काउंट कहता है कि वो लोग काफ़ी ज़्यादा वर्थ इट होते हैं, उन्हें वो राइट देना काफ़ी अच्छा होता है जो कि वो डिजर्व करते हैं। और दूसरी तरफ़ हमें पिलग्रिम और सभी नाइट्स का सीन दिखाते हैं जो कि टेंट लगाकर आराम कर रहे थे। वो लोग काफ़ी ज़्यादा थके हुए थे, इसलिए वो सभी एक साथ बैठकर एक दूसरे से बातें करने में लगे हुए थे। पर दूसरी तरफ़ हमें ब्लेड को दिखाते हैं जो कि दूसरी तरफ़ आग जलाकर अपनी तलवार को साफ़ करने में लगा हुआ था। वो यहाँ पर उसे शार्प कर रहा था।
वो अपनी तलवार से कहता है कि तुम सच में काफी ज्यादा चीजों से गुजर चुके हो। पर तभी रूटिगर वहाँ पर आकर उससे कहता है कि आखिर तुम यहाँ पर अकेले इस तरीके से क्यों बैठे हुए हो। रूटिगर वहाँ पर आकर पोल्ट्री के बारे में उससे पूछता है तो ब्लेड बताता है कि डोरोथी उसे अपने साथ लेकर गई है क्योंकि वो चाहती थी कि वो उसके लिए कुछ करे। जिसके बाद वो प्रीस्ट एंडरसन के बारे में पूछता है तो ब्लेड बताता है कि वो बाकी पिलग्रिम के साथ जाकर प्रेयर कर रहे हैं। ये देखकर रूटिगर भी उदास होते हुए कहता है कि सभी लोग यहाँ पर काफी ज्यादा बिजी है। जिसके बाद वो ब्लेड से पूछता है कि तुम यहाँ पर एक सिप लेना चाहोगे, तो वो कहता है कि मैं यहाँ पर अपनी तलवार को पॉलिश करने में लगा हुआ हूँ तो शायद मैं यहाँ पर आपको मना करूंगा। पर वो अपनी बात पूरी कर पाता उससे पहले रूटिगर उसे कहता है क्या तुम यहाँ पर फिर से मुझे मना करने के बारे में सोच रहे हो? जब मैंने तुम्हें पीनट्स दी थी तब भी तुमने मना कर दिया, और जब मैंने कहा था कि मेरी मदद करो और अपना हाथ बढ़ाया था तब भी तुमने मेरा हाथ लेने से तक मना कर दिया था। कम ऑन, जब भी मैं तुम्हारे पास पहुंचने की कोशिश करता हूँ हर बार तुम्हें मुझे इस तरीके से रिजेक्ट नहीं करना चाहिए। क्या जोसेफ कहता है कि तुम्हें इस तरीके से करना चाहिए? ब्लेड ये सुनकर परेशान हो जाता है और वो उसे कहता है कि नहीं, और वो उसे वो ले लेता है। ब्लेड ये देखकर कहता है कि ये तो विस्की है, तो वो बताता है कि हाँ ये नोबल्स की अल्कोहल है। ब्लेड ये देखकर कहता है कि ये चीज साफ हो जाती है कि ये दोनों ब्रदर्स ही हैं, भले इन दोनों की पर्सनैलिटी थोड़ी बहुत अलग हो पर फिर भी इनका टेस्ट बिल्कुल सेम है। रूटिगर का ध्यान ब्लेड की तलवार के ऊपर जाता है और वो उससे कहता है मुझे ऐसा लगता है कि जब तुम यहाँ से वापस जाओ तो तुम्हें अपनी तलवार को दिखाना चाहिए। तो ब्लेड ये सुनकर उससे कहता है कि मैं कुछ दिनों पहले फैमिली के ब्लैक स्मिथ के पास गया था, पर उसने कहा कि इसके हैंडल को हटाना होगा। रूटिगर ये सुनकर कंफ्यूज होने के बाद उसे कहता है तो क्यों ना तुम इसे निकलवा कर एक काफी ज्यादा अच्छे हैंडल को लगवा लो। ब्लेड कहता है कि उसने भी मुझसे कहा था, पर वो हैंडल जो कि इस बॉडी की तलवार से लगेगा वो सच में काफी ज्यादा बेकार होगा, इसलिए मैं तब तक ये नहीं कर पाऊंगा जब तक मुझे वो इंसान नहीं मिल जाता जिसने इसे बनाया था, इसलिए वो सही से इसके हैंडल को निकाल कर उसे काफी अच्छे तरीके से लगाएगा। ये सुनकर रूटिगर कहता है कि बिल्कुल अपने ओनर की तरह ये तलवार भी काफी ज्यादा रेकलेस है। ब्लेड कहता है कि इसी वजह से तो मैंने मना कर दिया, जैसा तुम देख सकते हो कि मैं इसे खोना नहीं चाहता। ऐसी कई सारी चीजें जो कि इस तलवार के साथ जुड़ी हुई हैं, मेरी कई सारी यादें मेरे घर की और मेरे उन लोगों की जिन लोगों के साथ मैंने अपने समय बिताया है और उन लोगों का जिनके साथ मैंने समय बिताया है। रूटिगर ये सुनकर थोड़ी देर के लिए हैरान हो जाता है, जिसके बाद वो उससे कहता है इस सब के अलावा भी तुम्हें इसे ठीक तो करवाना ही होगा, देख ऐसा लगता है कि इसकी सच में काफी हालत खराब हो चुकी है। ब्लेड कहता है कि हाँ, इसी वजह से मैं उस इंसान को ढूंढ रहा हूँ जिसने इसे बनाया था। तो वो पूछता है कि आखिर वो इंसान कहाँ पर है। ब्लेड थोड़ी देर के लिए चुप हो जाता है, जिसके बाद वो बताता है कि वो सोरार में है। रूटिगर कहता है कि बिल्कुल, तुम हमेशा तो ये चिल्लाते रहते हो कि तुम ब्लेड सोरार से आए हो। साथ ही वो सोचता है कि सोरार की ये चमक ब्लेड सोरार से आया है। सच में ये निकनेम इसके लिए काफी ज्यादा फिटिंग है, क्योंकि आज इसने सभी के सामने जो एक चमकती हुई रोशनी दिखाई है वो सच में काफी ज्यादा कमाल की थी। साथ ही वो ब्लेड की आंखों में देखते हुए कहता है यही वजह है जिसकी वजह से मेरा छोटा भाई इसे हर जगह अपने साथ लेकर भागता फिरता है। जिसके बाद वो वहां से जाते हुए ब्लेड से कहता है कि तुम कुछ ही समय के बाद इसको ठीक करवाने के लिए अपने आप को वर्थ it कर लेना, मैंने बिल्कुल ठीक कहा ना। ब्लेड ये सुनकर थोड़ा कंफ्यूज था तो वो आगे कहता है अगर तुम दिल से इस चीज की उम्मीद करते हो तो जल्द ही कोई ना कोई इस चीज को समझ लेगा। पर ब्लेड अभी भी काफी ज्यादा कंफ्यूज था तो वो उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहता है कि मेरा मतलब ये है कि तुमने यहाँ पर काफी ज्यादा अच्छा काम किया है, मेरा मतलब ये था कि जब तक तुम यहाँ पर थे तुमने एक काफी ज्यादा अच्छा काम किया है, इसलिए अब जाओ और काफी अच्छे तरीके से सोना, हम लोग सुबह सुबह ही सुतमान के लिए निकल जाएंगे।
अब रूटिगर के वहाँ से चले जाने के बाद ब्लेड अपनी तलवार को देखते हुए कहता है कि उसने बिल्कुल सही कहा, किसी दिन डेफिनेटली मैं इसको फिक्स करवाने के लिए पूरी तरह से लायक हो जाऊँगा, क्योंकि इस तलवार के लिए और मेरे लिए एक ऐसी जगह है जहाँ पर हम लोगों को वापस लौटना है। और हमें दूर पहाड़ी का सीन दिखाते हैं जहाँ पर वही घोड़ा दूर से ब्लेड को देख रहा था और हमें उसकी आँखों में वही चमक दिखाते हैं कि वो ब्लेड के अंदर से निकलने वाले काफी ज्यादा कमाल की ऑरा को सेंस कर पा रहा है। जिसके बाद अब हमें ओक्साना का सीन दिखाते हैं कि वो उसकी फैमिली के चेस्ट बनाने में लगी हुई थी। वो मेड से पूछती है कि ये देखने में काफी अच्छा लग रहा है, तुम्हें क्या लगता है कि हैनल फैमिली के सिंबल की तरह दिख रहा है या फिर नहीं? तो वो कहती है कि हाँ बिल्कुल, आपने बिल्कुल डेफिनेटली वैसा बनाया है जैसा कि बुक में दिखाया गया है। ये जानकर ओक्साना कहती है तो चलो अब दूसरे क्वेस्ट को बनाना चालू करते हैं। तो वो मेड बुक के अंदर से बाइजेट फैमिली के सिंबल को दिखाती है। तो ये देखकर ओक्साना उससे कहती है कि तुम्हें ये दिखाने की जरूरत नहीं है, ये तो मेरे दिल और दिमाग में काफी अच्छे तरीके से छपा हुआ है। इसके अलावा ये मेरा पहली बार है कि मैं ऐसा कुछ बना रही हूँ। जब हम काफी ज्यादा छोटे थे तो हमने हमारी माँ को ये बनाते हुए देखा था। सर्वेंट कहती है तो क्या इसका मतलब ये नहीं है कि ये और भी ज्यादा प्रीशियस हो गया है? ओक्साना कहती है कि बिल्कुल ये है, क्योंकि ये एक ट्रेडिशन था जो कि आज के समय में लोगों ने भुला दिया है, पर वो नाइट्स जो कि आज के समय पर आगे बढ़ रहे हैं वो और भी ज्यादा प्रीशियस है। उन्हें काफी ज्यादा लायक होना चाहिए, तभी तो वो इस तरीके के फ्लैग को उठा सकते हैं। तुम्हें पता है ना, एक झंडे को उठाने के लायक केवल एक ही इंसान बन सकता है, उसके अलावा ऐसा कोई भी नहीं होता। और दूसरी तरफ फिर से हमें रूटिगर का सीन दिखाते हैं। उसके नाइट्स ये देखकर कहते हैं कि सच में काफी ज्यादा कमाल का सीन है, आज से पहले मैंने ऐसा कभी भी होते हुए नहीं देखा था। मुझे अपनी आंखों पर भरोसा नहीं हो रहा कि सभी घोड़े इंसानों के साथ यहाँ पर एक साथ दौड़ रहे हैं। रूटिगर कहता है कि हाँ सच में ये काफी ज्यादा रेयर है, ऐसा हो सकता है कि ये तुम्हारा पहली बार और आखिरी बार हो। साथ ही वो कहता है कि इतने ज्यादा छोटे से एनकाउंटर के अंदर वो लोग एक दूसरे के लिए इतने ज्यादा स्पेशल बन गए हैं कि उनके आगे और कोई नहीं आ सकता। ब्लेड उस काले घोड़े को देखते हुए कहता है कि मुझे पता है कि अब समय आ गया है कि हम लोगों को अलग हो जाना चाहिए, क्योंकि बिल्कुल तुम्हारी तरह मेरा भी एक पर्पस है जो कि मुझे फुलफिल करना है। तुम्हारी भी एक ड्यूटी है कि तुम्हें लीडर की तरह सभी घोड़ों को लीड करना है। और वो घोड़ा आगे जाकर एक चहाल लगाता है जो देखना सच में काफी ज्यादा कमाल का है। ब्लेड इस चीज को अपने दिल में बैठा लेता है और वो दोनों जैसे यहाँ पर एक दूसरे के साथ जुड़ गए हो। ब्लेड उस काले घोड़े से गुड बाय करता है। प्रीस्ट एंडरसन उससे कहता है कि सॉरी बोलने में इतना ज्यादा बुरा महसूस मत करो। तो वो कहता है कि मैं केवल उसी के लिए ये सब कह रहा हूँ। तो ये सुनकर वो कहता है कि हाँ सच में इंसान के लिए भी काफी ज्यादा ट्रस्टफुल होना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। हम सब इस हेलो और गुड बाय के सर्कल के अंदर रहते हैं। गुड बाय तुम्हारी आंखों में आंसू लाता है और हेलो अपने साथ खुशियां लेकर आता है। और ये सच में मेरी आंखों के लिए भी काफी ज्यादा कमाल का इनकाउंटर है। मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम दोनों एक दूसरे के साथ आगे चलकर फिर मिलोगे, क्योंकि जो कनेक्शन तुम दोनों ने एक दूसरे के साथ बना लिया है ऐसा नहीं है कि वो समय के साथ इतने आसानी से खत्म हो सकता हो। ब्लेड उस घोड़े को देखते हुए कहता है कि आपने बिल्कुल सही कहा, किसी दिन हम लोग एक दूसरे के साथ पक्का मिलेंगे। जिसके बाद हमें बाइसेट के काली अंधेरी रात का सीन दिखाते हैं। काउंट काफी ज्यादा परेशान था और वो रंगमू से कहता है, यानी तुम ये कहना चाहते हो कि रोवाना की काउंट यहाँ पर पूरी तरह खत्म हो चुका है। वो कहता है कि हाँ आपने बिल्कुल सही सुना, हम लोगों को अर्जेंट में ये न्यूज़ कुछ समय पहले ही मिली है। काउंट सोचता है कि वेस्ट में जिस तरीके के काम होते हैं वो पहले से ही काफ़ी ज़्यादा अजीब से थे, पर आखिर ऐसा कौन ने सोचा था कि आखिर में उनके साथ ऐसा कुछ हो जाएगा कि काउंट गार्डन के हाउस के अंदर क्या सच में इतनी ज़्यादा स्ट्रेंथ है। हाल ही में वेस्ट के जितने भी हाउसेस हैं उन सभी ने गार्डन से अलायंसेस बनाए हैं और उसे बीच में खड़ा कर दिया है। और लगता है कि वेस्ट में जो रोवना का रूल था वो भी आउट नंबर हो गया है, वो भी उसके सामने आउट नंबर्ड होकर हार चुका है। काउंट पूछता है कि आखिर रॉयल फैमिली ने क्या इसके लिए कुछ भी नहीं किया। रंगमोस उसे बताता है कि अभी हम लोगों को इसके बारे में कुछ भी नहीं पता है। काउंट ये सुनकर कहता है कि अच्छा है। साथ ही वो सोचता है कि नॉर्थ के पास अपने काफ़ी ज़्यादा यूनिक कलर की पावर है जो कि बाकी किसी भी रीजन से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है। और भले ही वो लोग रॉयल फैमिली के इन्फ्लुएंस से आज़ाद हो गए हो, क्योंकि उनके पास ये अथॉरिटी है कि उनकी विल जरा सी भी अनशेकेबल नहीं है। इसलिए अगर इस तरीके से देखा जाए तो इस चीज़ में जरा सी भी मदद नहीं है, बल्कि ये काफ़ी ज़्यादा एरोगेंट है कि अगर इस तरीके के रीजन के इंसिडेंट्स को पूरी तरह से इग्नोर करा जाए तो। इसलिए वो कहता है कि मुझे इस चीज़ के ऊपर यकीन नहीं हो रहा कि रीजन की काउंट फैमिली इतनी आसानी से हार सकती है, और वो कोई आम फैमिली नहीं थी, वो फैमिली थी the guardian of the pest की। साथ ही वो आगे कहता है कि वो रूल्स और ट्रेडिशंस जो कि पहले बनाए गए थे वो धीरे धीरे करके पूरी तरह से मीनिंगलेस होते जा रहे हैं और ये केवल नए पावर के जो होल्डर्स है उन सब की वजह से है। काउंट रंगमुस से आगे कहता है कि ये समय काफ़ी ज़्यादा अशांति वाला है। वो कहता है कि आपने बिल्कुल सही कहा काउंट, भले ही एम्पायर काफ़ी ज़्यादा ढीला क्यों ना हो गया हो, पर फिर भी उसे कहीं ना कहीं पर जाकर लाइन तो ड्रॉ करनी ही होगी। काउंट कहता है कि इस तरीके से काउंट की फैमिली का गिर जाना, इसका मतलब ये एक न्यू एज का साइन है, यानी एक नई जनरेशन का। पर काउंट ये देखकर थोड़ा सा कंफ्यूज और थोड़ा सा परेशान होते हुए कहता है, पर ये सारे के सारे पिलग्रिम्स तो नहीं है। तो बताया जाता है कि रोवाना फैमिली के रिफ्यूजीज है जो कि ओल्ड पेस्ट के साथ यहाँ पर आए हैं। और दूसरी तरफ़ हमें ब्लेड का सीन दिखाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हुए सोचता है कि अब मैंने यहाँ पर क्या कर दिया। पिलग्रिम्स को बचाना एक काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम था, पर आखिर में मैंने यहाँ पर मिस्टर रूटिगर की मदद करी है। मुझे नहीं लगता कि जोसेफ जरा सा भी खुश होगा। और साथ ही वो जिगर के बारे में भी सोचते हुए कहता है कि लगता है कि वो तो मुझे मारने तक पीटते ही रहेंगे। इसके अलावा जैसे कि मैंने यहाँ पर कुछ भी किया हो, इसलिए वो गेट को खटखटाते हुए कहता है कि सर जोसेफ मैं यहाँ पर हूँ। तो वो अंदर आने का कहता है, इसलिए वो काफ़ी ज़्यादा डरा हुआ सा अंदर आता है। जोसेफ उससे कहता है कि तुम तो एक दिन पहले ही यहाँ पर आ गए। ब्लेड उससे कहता है कि हाँ, कुछ चीजें ऐसी हो गई थी जिसकी वजह से मुझे आना पड़ा। वो कहता है कि मैंने थोड़ा बहुत उसके बारे में सुना है, पर क्या तुम्हें जरा बहुत चोट तो नहीं लगी? तो वो कहता है कि नहीं, मैं पूरी तरह से ठीक हूँ। जोसेफ ये जानकर कहता है कि ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, इसके अलावा तुम्हारे लिए ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा कि तुम अपने सही तरीके से ख्याल रखो। ब्लेड ये जानकर उससे कहता है कि ठीक है और मैं चीज का ख्याल रखूँगा। साथ ही वो सोचता है कि सारी चीजें यहाँ पर ठीक है और वो जोसेफ की नजरों को देखते हुए कहता है कि वो हमेशा ही मुझे इस तरीके से ही देखते हैं, पर लगता है कि ये पूरी तरह से बकवास है क्योंकि मुझे सच में काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है, वो लोग मुझसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा है। तभी जोसेफ ब्लेड से सोलार के बारे में कहता है कि जैसा तुम्हें पता है कि मुझे बैक के बारे में ज्यादा कुछ पता नहीं है। ब्लेड थोड़ा सा कंफ्यूज था और जोसेफ आगे कहता है, पर मैंने उस कॉन्फ्लिक्ट के बारे में सुना था जहाँ पर दो ग्रुप्स एक दूसरे से लड़े थे, जिसमें एक ग्रुप के ज्यादातर लोग मारे गए थे और कुछ ने सरेंडर कर दिया था कि ये पूरी तरह सही है। पर ब्लेड कंफ्यूज होते हुए सोचता है कि अगर अचानक से ये उसके बारे में मुझसे क्यों बात कर रहे हैं। वो कहता है कि हाँ ये पूरी तरह से सही है और जोसेफ कहता है कि तुमने उसके बाद से एक लेटर तक नहीं भेजा। ब्लेड कंफ्यूज होते हुए लेटर के बारे में पूछता है कि आखिर उसका मतलब क्या है, तो वो कहता है कि मेरा मतलब तुम्हारी लवर जो कि कन्वेनेंट बनने वाली है। जोसेफ हताशा होते हुए कहता है कि वो मेरी केवल एक दोस्त है। जोसेफ कहता है कि इस चीज से फर्क नहीं पड़ता कि वो कोई भी हो, ऐसा नहीं है कि अभी तक मुझे सिचुएशन के बारे में जरा सा भी पता नहीं था। मैं इसके बारे में बात कर रहा हूँ कि मैं अभी तक किसी भी तरीके की न्यूज वहाँ पर भेज नहीं पाया था, इस डर की वजह से कि वहाँ पर ऐसा हो सकता है कि तुम्हारे लोगों को खतरा हो, इसलिए मुझे इस चीज के बारे में काफी ज्यादा सावधानी से सोचना पड़ा था, क्योंकि इस तरीके की किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए काफी ज्यादा रिक्वायर और एफर्ट की जरूरत पड़ती है। जिसके बाद वो आगे कहता है कि वो आदमी जिसका नाम वन आई जैक है, लगता है कि वो अपने आप में काफी ज्यादा वैल्यूएबल इंसान है। ब्लेड अपने मन में कहता है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। इस सब के होने के बाद मनी बग ने फॉर्मली सोरार के जितने भी पावरफुल लोग थे उनको काफी ज्यादा पैसा देकर अच्छे तरीके से कनेक्शन को बैठा लिया होगा। सोरार के जितने भी पावरफुल लोग थे अच्छा खासा पैसा देकर उनके साथ कनेक्शन को बैठा लिया होगा। पर तुमने यहाँ पर इस चीज को साबित कर दिया है कि तुम मेरे लिए काफी ज्यादा कमाल के और वर्थ इट इंसान हो और तुमने मेरे लिए सच में काफी ज्यादा स्ट्रगल किया है, इसलिए मुझे अकॉर्डिंगली तुम्हें रिपे करने की जरूरत है जैसा कि हमने प्रॉमिस किया था। ब्लेड ये सुनकर कंफ्यूज था और जोसेफ उस झंडे को आगे लाते हुए कहता है कि ये झंडा एक इंसान के ऑनर को रिप्रेजेंट करता है और ये मेरे ग्रैंडफादर के समय की बात है। वो एक ऐसे नाइट थे जो कि इस तरीके के एक झंडे को लेकर घूमा करते थे। साथ ही वो अपने मन में कहता है कि एक ऐसी चीज है जो कि मेरी कभी जिंदगी में मुझे नहीं मिली, इसी वजह से तो मुझे एक ऐसा नाइट चाहिए था जो कि मेरे बदले इसे उठा सके और इसलिए तुम काफी ज्यादा खुशी के साथ इसे दोनों हाथों से पकड़ोगे। और वो बताता है कि तुम सच में एक ऐसे वर्थ इट इंसान हो जो कि अपने खुद के एक झंडे को उठा सकता है। और यहाँ पर वाइजेड फैमिली इस चीज की गारंटी लेती है कि तुम कितने लायक हो और यहाँ पर वाइजेड फैमिली इस चीज की गारंटी लेती है कि आखिर तुम कितने ज्यादा लायक हो। जैसा कि मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था कि एक दिन वाइजेड तुम्हें पूरी तरह से अपना सपोर्ट करेगी। एक ऐसा इंसान जिसने लेडी एलिशिया से अपना नाम लिया है और इसके अलावा वो वाइजेड फैमिली का एक वेसल है ब्लेड, इसलिए तुम्हें अपने झंडे के साथ अपने सर को गर्व से उठाना चाहिए। इसलिए अब इसे लो और तुम अपने होम टाउन जा सकते हो। जाओ और जाकर उन सभी बेकार लोगों को खत्म करो जिन लोगों ने तुम्हारा ये हाल किया था। जाकर अपनी ट्रू फ्रीडम को ढूंढो, उसके बाद मेरे पास लौट कर आना। अब ये सुनकर वो जोसेफ और जिगर का चेहरा देखने लग जाता है और उसके मुंह से अब ऐसी बातें सुनने के बाद उसे सारी चीजें याद आने लगी थी और वो कहता है कि एक काफी ज्यादा तलवार एक बूढ़े इंसान और एक लड़की के द्वारा एक लड़के को दी गई थी। आइडेंटिटी वेरिफिकेशन टोकन जो कि एक प्रीस्ट ने दिया था। एक नोबल लेडी ने अपने नाम के साथ एक हैंकरचीफ दी थी और इसके अलावा एक झंडा जिसके ऊपर फैमिली के सिंबल्स बने हुए हैं जो कि एक लड़के को अलाउ करते हैं कि आखिर वो अपने रूट्स को कहाँ पर फैला सकता है। और ये सारी चीजें वो हैं जो कि एक लड़के ने पूरी करी है। ब्लेड अपनी आंखों में आंसू लेते हुए जोसेफ से कहता है कि जैसा आप मुझसे कहेंगे मेरे लॉर्ड, मैं वैसा करने के लिए तैयार हूँ। जिसके बाद हमें काउंट और पिलग्रिम का सीन दिखाते हैं। वो वहाँ पर कॉफिन को लेकर आए थे। काउंट उससे कहता है तो कि ये वही है। एंडरसन उससे कहता है कि हाँ बिल्कुल, इसके अंदर प्राइम ड्रैगन प्रोफेशन का फ्रेगमेंट है जिसे द फाउंडिंग किंग ने हराया था।
जिसके बाद एंडरसन आगे माफ़ी मांगते हुए उससे कहता है, काउंट प्रो नाम की फैमिली एक ऐसी फैमिली थी जो कि इतने समय से वेस्ट में इसकी रक्षा कर सकती थी। काउंट ये सुनकर कहता है कि मैं इस चीज़ को समझता हूँ, इसलिए मैं तुम्हें अपने नाइट्स दूँगा। मैं तुम्हारी प्रूफ ऑफ़ पैच को यहाँ से ले जाने में पूरी मदद करूँगा। मैं यहाँ पर अपनी एबिलिटी के अंदर जितना भी मुमकिन हो सकेगा, तुम उतना ही ज़्यादा सुरक्षित रखने की कोशिश करूँगा। इसलिए सभी लोग यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबली रह सकते हैं, जब तक हमारे गेस्ट सारी तैयारियाँ पूरी नहीं कर लेते। एंडरसन उसका शुक्रिया करता है और वो लोग फिर से पैच को वहाँ से लेकर निकल जाते हैं। रंगमूस कहता है कि आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। उनके पास भी इसके अलावा कोई ज़्यादा चॉइस नहीं थी। काउंट उससे कहता है कि मुझे पता है, जैसा कि वेस्ट के लोगों को लगता है, अब केवल एक ही गार्डियन हाउस है जो कि इस पैच की इक्वली रक्षा कर सकता है। वो नॉर्थ के ruler the iron duke Timur है। साथ ही वो सोचता है कि मैं भी ये जानता हूँ कि मैं यहाँ पर इस चीज़ का कुछ भी नहीं कर सकता, पर इसका ये मतलब नहीं है कि ये वज़न मेरे कंधों से इसी तरीके से हट जाएगा। पर तभी ड्यूक का ध्यान इस चीज़ के ऊपर जाता है और वो रंगमूस से कहता है कि इस चीज़ को काफ़ी लंबा समय हो गया है कि मैंने इस तरीके के फ्लैग को देखा हो। रंगमूस ये देखकर थोड़ा सा कंफ्यूज होते हुए खिड़की से बाहर देखता है और कहता है, इस चीज़ को काफ़ी लंबा समय हो गया कि मैंने इस फ्लैग को देखा हो। काउंट कहता है कि उसने यहाँ से जाने से पहले थोड़ा बहुत तो आराम कर ही लिया होगा। रंगमूस कहता है, मुझे तो ऐसा लगता है कि वो अपने आप को कंट्रोल ही नहीं कर पा रहा। तो वो कहता है कि बिल्कुल सही, अगर मैं भी उसकी जगह पर होता तो शायद ऐसा नहीं कर पाता। और उसे याद आता है एक ऐसा नाइट जो कि खुद का मास्टर बना था और उसके पास भी एक इसी तरीके का झंडा था जिसके अंदर सभी काउंट के फ्लैग लगे हुए थे। और काउंट कहता है कि जाओ, अपने होम टाउन जाओ और जाकर अपनी राइटफुल ड्यूटी को फुलफिल करो। अब फिर से हमें वही अंधेरी गलियाँ दिखाई जाती हैं और वो चढ़ते हुए कदम धीरे धीरे कर ब्लेड फिर से उसी जगह पर आ गया था जहाँ पर सबको शुरू किया गया था। वहाँ पर सभी लोग स्टेज से लटके हुए थे और वो कहते हैं कि आखिर वो कहाँ है, उसे जल्दी से बाहर भेजो। आज मेरी रात है, आज मैं उसके साथ खेलूँगा। तो दूसरा कहता है, अगर ऐसा है तो जिसके पास ज़्यादा पैसा होगा तो ही डिसाइड होगा। और हमें दिखाते हैं कि अंदर मरसला तैयार हो रही थी और वो लोग बाहर से बिल्कुल किसी कुत्ते बिल्लों की तरह उसे आवाज़ देने में लगे हुए थे। मैडम उससे कहती है कि ये बिल्कुल वहाँ पर किसी सुअरों की तरह चैंटिंग करने में लगे हुए हैं। अगर तुम तैयार हो गए तो जल्दी से यहाँ से बाहर जाओ। और क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि तुम्हें जितने ज़्यादा लोग हो सके उन लोगों को सर्व करना चाहिए, जिससे तुम मेरा कर्ज वापस कर सको? पर मर्सला केवल उसकी तरफ़ अपनी ठंडी सी आँखों से देखती है और उसे कोई भी जवाब नहीं देखती। इसकी वजह से मैडम को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है और वो उसके मुँह को पकड़ते हुए कहती है, चलो देखते हैं कि अगर तुम और कितने लंबे समय तक अपने कॉन्फिडेंस वाले एक्ट को खड़ी रख सकती हो। हमारे पास अभी काफ़ी ज़्यादा लंबा समय है और तुम यहाँ पर काफ़ी लंबे समय तक फंसी रहने वाली हो। तब तक तुम्हारी बॉडी यहाँ पर पूरी तरह से कपकपाना चालू ना कर दे। ये सुनकर मर्सला मुस्कुराना चालू कर देती है, जिसके बाद वो उससे कहती है, सच में ये उम्र काफ़ी ज़्यादा लंबी है मैडम। ये देख उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है और वो अपने मन में सोचती है, ये छोटी सी चुहिया कहीं की, इतने समय से सभी लोग इसके ऊपर कदम रखते जा रहे हैं, उसके बाद भी ये बिल्कुल वैसी की वैसी है। इसलिए वो मर्सला से कहती है कि जल्दी से तैयार हो और बाहर आओ। मर्सला बाहर आते हुए कहती है कि वेल, अगर मैं कहूँ तो मैं काफ़ी ज़्यादा अच्छी पोजीशन पर आ गई हूँ, जहाँ पर लोग अपनी बॉडी को बेचते हैं, पर फिर भी ये काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने के बाद भी कुछ भी नहीं है। कम से कम मेरे पास मेरी डेस्टिनी को चुनने का एक मौका तो था। इसके अलावा जैसे ही वो बाहर आती है तो सभी लोग उसके लिए चिल्लाना चालू कर देते हैं। मर्सला, मैं काफ़ी लंबे समय से तुम्हारा वेट कर रहा था।
और मर्सिला आगे कहती है कि ये रास्ता मेरी खुद की तबाही का है। सच में उन लोगों के मुंह पर काफी ज्यादा हवस दिखती है और वो बिल्कुल किसी जानवर की तरह से देख रहे थे। वो लोग मर्सिला को देखकर बिल्कुल किसी कुत्ता बिल्ली की तरह चेयर करना चालू कर देते हैं। ये देखकर मैडम भी हैरान होते हुए कहती है, लगता है कि वो लोग काफी लंबे समय से तुम्हारा वेट कर रहे थे। और वो उन लोगों से कहती है, तो चलो देखते हैं कि आखिर यहाँ पर कौन को ऑनर मिलता है कि वो इस लड़की के साथ रात बिताएगा। चलो अपने गोल्ड के सिक्के दिखाना चालू करो। तो वो पैसे फेंकना चालू करते हैं कि मेरे पास एक सोने का सिक्का है, नहीं मेरे पास दो सोने के सिक्के हैं। वो लोग कहते हैं क्यों ना हम लोग एक साथ चले, हमारे पास तीन सोने के सिक्के हैं। तो दूसरा आदमी उससे कहता है कि बेवकूफ, तुम्हें सच में ऐसा लगता है कि ये चीज काम करेगी? अगर ऐसा है तो मैं अकेला ही तीन सिक्के देने के लिए तैयार हूँ। मैडम ये देखकर कहती है कि काफी ज्यादा रिमार्केबल है, अगर इसी तरीके का फूल मेरे पास खिला रहे तो मैं तो सच में सोने का शहद निकाल सकती हूँ और मैं धीरे धीरे कर कर इसके अंदर से वो सारा का सारा निकाल लूंगी। वो कुत्ते चिल्लाते रहते हैं कि मेरे पास चार सोने के सिक्के हैं। मैडम कहती है कि आखिरकार किसी ने एक अच्छा प्राइस बोला है, तुम्हारे पास चार सोने के सिक्के हैं। वो लोग यहाँ पर बात करना चालू कर देते हैं कि क्या किसी के पास पांच सोने के सिक्के हैं या फिर नहीं। पर तभी पीछे से आवाज आती है कि सौ सोने के सिक्के। ये सुनते ही पूरे में सन्नाटा छा जाता है और मैडम भी ये सुनकर पूरे से ठपसी पड़ जाती है। वो लोग हैरान होते हुए पीछे की तरफ देखते हैं और मैडम भी कहती है क्या? वहाँ से आवाज आती है कि मैं सौ सोने के सिक्के देने के लिए तैयार हूँ। पर जिस तरीके से वो ऊपर आता जा रहा था, मर्सिला के दिल में फिर से खौफ आने लगा था। वो बहुत ज्यादा डर जाती है और वो कहती है ऐसा लगता है कि वो यहाँ पर वापस आ चुका है। वो बहुत ज्यादा डर गई थी और उसे ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर फिर से गॉर्डन आ रहा है जिसने उसके नेस्ट को पूरी तरह से तबाह कर दिया था। इसकी वजह से उसके चेहरे का रंग पूरी तरह से उड़ चुका था और वो लड़का आगे की तरफ बढ़ते हुए उससे कहता है कि मैं यहाँ पर सौ सोने के सिक्के देने के लिए तैयार हूँ। मैडम कहती है कि वो तुम ही हो जिसने कहा था कि तुम सौ सोने के सिक्के देने के लिए तैयार हो। वो धीरे धीरे कर सभी लोगों के बीच में से आगे बढ़ता जा रहा था। सभी लोग उसको देखकर बातें करना चालू कर देते कि आखिर ये है कौन, इसका और कोई भी मजाक नहीं है। वो कहता है कि मैं यहाँ पर ऑर्डर करना चाहूंगा। मैडम हैरान होते हुए कहती है कि यहाँ तक इसके कपड़े भी काफी ज्यादा लग्जरियस है, इसलिए मैडम उसे मेन्यू बताना चालू करती है। पर वो कहता है कि सबकी जरूरत नहीं है, यहाँ तक मेरे जगह को छोड़ जाने के बाद से मैं, मैं इसको काफी ज्यादा याद किया करता था। मुझे ग्रिल्ड सॉसेज और ब्लैक पुडिंग चाहिए। पर मर्सिला ये ऑर्डर सुनने के बाद काफी ज्यादा हैरान हो जाती है और जैसे ही ब्लेड अपनी हुडी हटाता है तो वो ये देखकर बहुत ज्यादा शौक हो जाती है और उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो कहता है कि मुझे जॉर्जी का यूजुअल ऑर्डर चाहिए और कहा जाता है कि एक सोना एक ऐसी घटिया जगह पर खाने के लिए नहीं आता। वो कलर जो कि जॉर्जी ने एक घर को दिया था और वो कलर जो कि मर्सिला की बात ने दिया था और वो कलर जो कि उस लड़के को उस दिन मिला था। वो मर्सिला से कहता है कि मैं वापस आ चुका हूँ और ये कलर चमकता हुआ सोना है। मर्सिला ये देखकर बहुत ज्यादा रोने लग जाती है। अब यहाँ पर ब्लेड उसे काफी ज्यादा बड़ा लगने लगा था और उन दोनों का इस तरीके से एक दूसरे से मिलना काफी ज्यादा इमोशनल था।